नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत चावला, आप देख रहे हैं WorkerVoice.in। दोस्तों, आप इसे जिन लोगों का भी सहारा इंडिया के अंदर पैसा फंसा हुआ है वो अलग-अलग तरीके से अपने तरीके से वो चाहते हैं कि उनका पैसा वापस मिले। हालांकि माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद केंद्र सरकार के तरफ से एक रिफंड पोर्टल लॉन्च किया गया और उसके बाद भी बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया। और जहां तक कि अमित शाह जी जो कि केंद्रीय सहकारिता मंत्री हैं, उन्होंने जो लोकसभा के अंदर जवाब दिया उसके हिसाब से एक करोड़ इक्कीस लाख लोगों ने अप्लाई किया, जिसमें से मात्र दो लाख समथिंग लोगों को ही पैसा वापस मिल पाया, ऐसा वो कह रहे हैं। लेकिन अभी तक ऐसा कोई व्यक्ति या कोई जमाकर्ता मुझे नहीं दिखा या फिर किसी भी जमाकर्ता ने सामने आकर ऐसा दावा नहीं किया कि उनको पैसा मिल चुका है। आज हम इसी के बारे में जो माननीय सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो पाँच हज़ार करोड़ का आदेश हुआ था उसी में एक और आदेश हुआ उसके बाद। हालांकि उस आदेश पे मेरी बाद में नज़र पड़ी थी, लेकिन मुझे उम्मीद थी कि जो चौदह दिसंबर का सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसी केस के अंदर सुनवाई था तो उसमें कुछ ना कुछ होगा, लेकिन कुछ ना कुछ नहीं हुआ और बीच में मेरे ध्यान से निकल गया। अचानक से दो दिन पहले मेरी उस आदेश के ऊपर फिर से नज़र पड़ी और मुझे लगा कि आप सभी लोगों को बताना चाहिए, क्योंकि माननीय सुप्रीम कोर्ट के जिस केस में अमित शाह जी पाँच हज़ार करोड़ का आदेश लेकर के आए हैं, उसी केस में उड़ीसा सरकार के तरफ से क्या कहा गया है कोर्ट के सामने और कोर्ट ने उसको अलाउ किया है, आज हम उसको न केवल दिखाएंगे बल्कि बताएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं राज्य सरकार भी चाहे तो आपका पैसा जो कोर्ट के सामने आया है उसके हिसाब से मिल सकता है। तो वो कैसे मिल सकता है और क्या आदेश था, क्या मामला गया था कोर्ट में और कौन से डेट में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने वो आदेश पास किया है, उसको मैं आपको बताने जा रहा हूं। दोस्तों, आपको याद होगा कि उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस का एक फैसला आया जिसमें कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से माननीय सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहले से एक जो पीआईएल चल रहा था उसी में एक पिटीशन लगा करके और ये आदेश लिया गया कि सहारा सेविरी फंड खाते से पाँच हज़ार करोड़ सेंट्रल रजिस्ट्रार के खाते में ट्रांसफ़र किया जाए, जिससे कि जिन लोगों का भी कंप्लेन आ रहा है उनका हम पैसा वापस कर सके। यह आदेश माननीय सुप्रीम कोर्ट ने उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस को जारी किया, जिसके बाद केंद्रीय सहकारिता मंत्री अठारह जुलाई दो हज़ार तेईस को एक रिफंड पोर्टल लॉन्च करते हैं और उस पर क्लेम करने वाले लोगों को ये कहते हैं कि पैंतालीस दिन के अंदर पैसा मिलेगा। लेकिन आज नौ महीने जो सुप्रीम कोर्ट के तरफ से जो समय दिया गया था वो भी समाप्त हो चुका है और अधिकतर लोगों का जिन लोगों ने भी क्लेम किया उनका रिजेक्ट कर दिया गया, जिनका संख्या निन्यानवे प्रतिशत से भी अधिक है। उसी केस यानी कि पिनाकपानी मोहंती वाले केस के अंदर ही उनतीस मार्च दो हज़ार तेईस के आदेश के बाद इकतीस सात दो हज़ार तेईस को एक और आदेश आया, जिसकी मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूं, जिसमें कि एक कोई आईए पिटीशन लगाया गया था किसी पिटिशनर के द्वारा। उन्होंने अपना जो याचिका है वो लगाया था, जिसको सुनने के बाद माननीय कोर्ट ने कहा कि सहारा ग्रुप ऑफ कंपनीज का जो लोग पैसा रिफंड वापस पा रहे हैं उसके सिमिलर ये क्लेम नहीं है। जिसके आगे माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सहारा क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी और other Sahara group of companies oblique societies जिसके लिए पाँच हज़ार करोड़ का अंतरिम आदेश दिया जा चुका है 29 मार्च 2023 को। लेकिन ध्यान रहे, माननीय कोर्ट के द्वारा उनतीस तीन 2023 को जो आदेश पास किया गया था उसमें केवल सोसाइटी लिखा हुआ था और यहाँ पे कंपनीज शायद गलती से हो गया या कैसे हो गया मुझे नहीं पता, लेकिन यहाँ पे इन्होंने कंपनीज लिख दिया है। क्योंकि अगर उनतीस तीन दो हज़ार तेईस वाले आदेश में Sahara group of companies oblique society लिखा होता, ऐसे में जो सरकार के द्वारा केवल सोसाइटी का क्लेम लिया जा रहा था उसमें कंपनीज का भी क्लेम लिया जाता। खैर, हम इस पे नहीं जाएंगे क्योंकि ये सरकार का मसला है, सरकार को इस पे ध्यान देना चाहिए। अगर माननीय कोर्ट के आदेश में इस तरह का कुछ आया है, कुछ टिप्पणी आई है, तो इस पे सरकार को संज्ञान लेना चाहिए। और इसीलिए आप सभी लोगों से अनुरोध करूंगा कि इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि सरकार तक जाएगा। आगे हम इसमें आपको बताना चाहेंगे कि जिस पेटिशनर ने भी ये एप्लीकेशन लगाया था उनका पचास हज़ार डिपॉजिट किया गया था ग्रैंड फादर के द्वारा, यानी कि दादा के द्वारा, और उसी का पैसा वो वापस पा रहे थे और अनदर कोई डिफरेंट रिलीफ भी मांग रहे थे। जिसके बाद माननीय कोर्ट ने उनको अप्रोप्रिएट फॉरम में अप्रोच करने के लिए कहते हुए उस एप्लीकेशन को डिसमिस कर दिया। लेकिन आज जो हम जानकारी आपके लिए लेकर के आए हैं, इसी में जो पॉइंट नंबर दो है उसके बारे में यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो पिटिशनर ऑफ 191 2022 यानी कि पिनाक पानी मोहंती के बारे में चर्चा की गई है और 24 पिटिशनर इस केस में जिनके बारे में मिस्टर बरवीर सिंह जो कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल जो कि उड़ीसा सरकार के हैं, उन्होंने कहा है कि अगर ये पिटिशनर अपना डिटेल सबमिट करते हैं डिपॉजिट के साथ और साथ ही उनको सोसाइटी और चिट फंड कंपनी का डिटेल भी देना है, तो जो स्टेट के अथॉरिटी हैं वो जल्द से जल्द इनके पैसे को वापस रिकवरी करने के लिए नेसेसरी स्टेप लेंगे। कौन से एक्ट के तहत? तो Orissa protection of interest of depositor act 2011, इसको शॉर्ट में OPID act कहा जाता है, जो कि उड़ीसा के अंदर लागू है। अगर आप बिहार के अंदर है तो मैंने इसकी जानकारी आपको काफ़ी पहले दी है। BPID act है, झारखंड के अंदर आएंगे तो वहाँ पे GH लगा देंगे, PID लगा दीजिए, वो एक्ट हो गया। अगर आप यूपी के अंदर आइएगा तो PID के आगे यूपी लगा दीजिए तो आपको वो वाला एक्ट आपको मिल जाएगा, गूगल में जाकर के सर्च करते हैं। तो इसके बाद माननीय कोर्ट ने सरकार के दलील को सुन करके चार हफ्ते का समय दिया पिटिशनर को। उसके बाद उड़ीसा सरकार के तरफ से मिस्टर बलवीर सिंह जो कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल हैं, उन्होंने चार हफ्ते का समय मांगा, उनको डिटेल प्राप्त होगा। उसके बाद जो स्पेशल इंस्ट्रक्शन जारी करेंगे और जो कि OPID act के तहत कंसर्न अथॉरिटी होते हैं उनको उन पिटिशनर का डिटेल भेज करके और उनका पैसा वापस कराने का निर्देश जारी किया जाएगा। कहने का मतलब OPID act के तहत जो कंसर्न अथॉरिटी होते हैं या फिर बिहार के अंदर BPID act है उसके जो कंसर्न अथॉरिटी हैं वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं, यानी कि जिला अधिकारी। जिला अधिकारी को आप भी अपना शिकायत भेज सकते हैं अगर आपको पैसा वापस नहीं दिया जा रहा है। और इसके बारे में हम कई बार बता चुके हैं और अगर आपने पहले का हमारा वीडियो देखा होगा तो उसमें बिहार सरकार की तरफ से भी एक नोटिफिकेशन यानी कि पेपर में इस तरह का विज्ञापन निकाला गया था जिसके तहत डीएम के पास आपको शिकायत करना था। लेकिन सवाल ये उठता है कि बिहार सरकार हो या फिर कोई भी स्टेट गवर्नमेंट हो, इसके ऊपर कार्रवाई ही नहीं कर रही है। पता है क्यों नहीं कर रही है? उसका सबसे बड़ा रीज़न यही है कि सहारा के नाम पे जो खेल चल रहा था, कहीं ना कहीं उनके अधिकारियों के मिली भगत से चल रहा था। पटना हाई कोर्ट के अंदर मैंने खुद एक पीआईएल लगाया था, जिसमें मैंने कमेटी बना करके जांच करने की मांग के साथ पूरे देश के जमाकर्ताओं का सहारा इंडिया का जो पैसा है रिफंड करने की मांग की थी। अपने पिटीशन में सहारा इंडिया का ब्रांच चल रहा था, लोगों का पैसा वापस नहीं किया जा रहा था और हम लोग कई बार पिटीशन अलग अलग जो अथॉरिटी है उसके साथ ही जो बीपीआईडी एक्ट के तहत कंसर्न अथॉरिटी यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को भी दे चुके हैं, जिसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। हालांकि माननीय कोर्ट ने उस मामला को सुना ही नहीं और फिर से कह दिया कि आप कंपोटेंट अथॉरिटी के पास जाइए। हालांकि हम फिर से कंपोटेंट अथॉरिटी के पास गए और तो और बिहार सरकार के द्वारा तकरीबन तकरीबन पाँच या छः आदेश अभी तक डीएम समस्तीपुर को जारी हो चुका है, लेकिन डीएम समस्तीपुर के द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है और बिहार सरकार के द्वारा भी डीएम साहब के ऊपर कंप्लेन करने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है, जिससे कहीं ना कहीं स्पष्ट है कि सरकार के अथॉरिटी के द्वारा ही या फिर उनके मिली भगत से ही ये सारा खेल चल रहा था। पिछले साल जब हमने आपको ये बताया उसके बाद ही ये सारा खेल बंद हुआ और इसमें कहीं ना कहीं आपका हाथ है, आप जागरूक हुए और उसके बाद ही आपने पैसा जमा करना बंद किया। अब इसमें देखने वाली बात है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उनतीस मार्च 2023 को 5000 करोड़ वापस करने का आदेश आ गया। उसके बाद 18 जुलाई 2023 को अमित शाह जी ने एक रिफंड पोर्टल लॉन्च कर दिया। उसके कुछ दिन बाद यानी कि 31 जुलाई 2023 को उड़ीसा सरकार ने उस पोर्टल से पैसा लेने के लिए नहीं कहा, बल्कि उन्होंने कहा कि ओपीआईडी एक्ट से हम पैसा देंगे अगर पिटिशनर हमको डिटेल देता है। और उस आदेश में oblique society oblique chit fund company भी लिखा हुआ है। तो उसमें कहने की बात है कि अगर पिटिशनर का सहारा सोसाइटी का भी पैसा होगा और डिटेल देंगे तो हो सकता है उसके तहत राज्य सरकार के द्वारा पैसा उनका वापस कर दिया जाए। अगर माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा इस तरह का आदेश पूरे देश के लिए आ जाए कि हर स्टेट गवर्नमेंट अपने अपने क्षेत्र में OPID act, BPID act जो बना हुआ है उसके तहत पैसा वापस करें, एक समय सीमा माननीय कोर्ट के द्वारा तय कर दिया जाए, डीएम के ऊपर एक बाउंडेशन बना दिया जाए, तो कहीं ना कहीं ये जो पैसा मिलने का रास्ता काफ़ी आसान हो जाएगा। लेकिन जिसके बारे में मार्च 2023 में ही जब ये आदेश आया था, उसी के बाद जब अमित शाह जी ने कहा था कि हम सभी का पैसा वापस करेंगे, सभी लोग क्लेम करना शुरू कीजिए, उसी समय आपको सचेत कर दिया था कि इलेक्शन आना है और कहीं ना कहीं ये चुनावी लॉलीपॉप आपको दे रहे हैं। क्या ये बात सही है, एक बार आप कमेंट्स करके बताइएगा। और साथ ही हमने आपको कहा कि उस पर क्लेम मत कीजिए जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता है। हालांकि इस केस पे हमारी नज़र रहेगी, आगे जो भी आएगा वो हम आपको अपडेट देते रहेंगे अगर आप कमेंट्स करके बताएंगे। इसके साथ ही दोस्तों, इसको डिटेल में पढ़ने के लिए आप हमारे blog W W WorkerVoice.in पे जा सकते हैं। और अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करेंगे, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि पूरे देश के सभी साथी, सभी जमाकर्ताओं तक ये जानकारी पहुंच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूं, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।